हलो स्टूडेंट गुड मॉर्निंग इस वीडियो में हम इस्थली आवास के बारे में जानेंगे इस्थली आवास यानि टेर्स्टेरियल हैविटेट जैसा कि आप लोग जानते हो कि जो आवास हैं उनका हमने जब बरगी करण किया था तो हमने चार प्रकार के आवास जीवों के अध्यन की सुरुवात की थी उसमें पहला था फ्रेस बाटर हैविटेट दूसरा था मरीन बाटर हैविटेट और तीसरा था यूस्ट चेराइन हैविटेट या बेला संगमी आवास और जो चौथा प्रिकार आवास का वो है स्थली आवास स्थली आवास अपने आप में काफी डाइवर्स है बहुत अलग-अलग तरीके का इंवार्मेंट मिलता है तो इस वीडियों हम स्थली आवास के बारे में अध्यन सुरू करते है तो जो टेरिस्टीरियल हैविटेट है या टेरिस्टीरियल हैविटेट का जो अध्यन करने वाली बिज्ञान की साखा है उसको हम टेरिस्टीरियल कुलों हैं कॉंसेप्ट क्या है सिद्दान्त ये है कि जो टेरिस्टीरियल बायोम्स है या जीमोम्स है वो जलवाईयू और जो डिस्टर्वेंस होता है उसके द्वारा कंट्रॉल होते हैं यह तो है इसका पीछे कॉंसेप्ट और इसी का हम अध्यान टैरिस्टेरियल एकोलोजी में करते हैं और यह जो बायोम सोते हैं इस्तलिये जो आवास है हम कोपेन ने इसको क्या है बड़े बड़े छेत्रों में बाटा जिनको हम बायोम कहते हैं तो जो ये बायोम है ये जीवों के बड़े बड़े छेतर हैं जिनका गरेक्टराइजेशन वहाँ की जो बनस्पती जात है उसके आधार पर किया जाता है और जो फिजीकल इंबायरमेंट है उसके आदार पर किया जाता है और इन जो ये जो इस्थलिय आवास है टेरिस्टिरियर हैबिटेट है इसके निर्धारण में जल वाईयू एक मैथपून कारक के तोर पर प्रियुक्त होती है इस्थलिय आवास जीवों का जो ब्रिस्तित अध्यन है उसमें ये जितने भी मैदान हैं पहाड हैं रेगिस्थान हैं उन सब का अध्यन किया जाता है तो इस्तल पर जहने वाले जितने भी जीव हैं, उनके आवास का ध्यन ही स्थलिय आवास के अंत्रगत किया जाता है और इसमें विभिन प्रकार के पारिस्तितिक तंत्रों का समावेश होता है और प्रतेक जो तंत्र है उसका अपना महत होता है जैसा कि आप लोग जानते हो कि जो भूमंडल है उसका लगवग 30% भाग इस्थल है और लगवग 70% भाग क्या है जलिये है जहां पे समुद्र फैले गोए तो हमाईर जो पूरी प्रत्वी है भूमंडल है उसका 30% भाग इस्थल है और विभिन प्रिकार की बिश्थ भौग वलिक परिस्थितियों के कारण जो इस्थलिये आवास है उन में विभिन्यताएं दिखाई देती है इस्थलिये छेतर के अंत्रकात हम जैसे बन छेतर देखते हैं तो बंचेत और मरुस्थल दोनों को देखें, तो दोनों की जो परिस्थितियां हैं, वो अलग हैं, एकदम भिन्न हैं, इन दोनों आवासों को, यानि बंचेतर के आवासों को और मरुस्थल के जो आवास हैं, उनको बिलकुल अलग-अलग विभेद उनमें किया जा सकता है। तो जी मंडल में हमने देखा चार प्रकार के आवास होते हैं, एलबणी आवास या फ्रेस वाटर हैविटेट, दूसरा समुदर जली आवास या मरीन वाटर हैविटेट, तीसरा बेलांचली या बेला संगमी आवास या एस्चुराइन हैविटेट और चौथा प्रकार जो है वो स्थली आवास या टैर्स्टिरियल है तो टैर्स्टिरियल हैबिटेट के अंतरकत अनेक छोटे-बड़े परिश्टंत्र पाई जाते हैं या एकोसिस्टम पाई जाते हैं इनके नाम उनके सामधायक आवास अंकी जो dominant जीवधारियां होती हैं उसकी आदार पर होता है जैसे बन चेत्र या बन पारितंत्र या फोरेश्ट एको सिस्टम जिसको कहते हैं दूसरा मरुस्तली पारितंत्र या डेजर्ट एको सिस्टम ग्रास लेंड एको सिस्टम गास भूमी जो परितंत्र होते हैं और क्रॉप एको सिस्टम आदी तो इस तरह से हम जो स्थली आवास के जो हैबिटेट हैं, उनको भी फर्दर डिवाइड करते हैं, उनके जो डॉमिनेंट जीव होते हैं, उसके आदार पर, ठीक है, तो यदि हम देखें, कि जो ये बंचेतर और मर्शत्र ये छेतर हैं, उनकी बिसेस्ता है बिन बिन नहीं, इसलिए इनको हम अलग-अलग आवास मानके चलते हैं, जैसे जो बंचेतर हैं, उनकी बिसेस्ता हैं देखेंगे तो क्या होगा, बंचेतर में जल उपिस्तित होगा, लेकिन मरुस्तल में जल कावाब होगा, बंचेतर में बनस्पतियां पाई जाएंगी, लेकिन मरुस्तल म उतार चड़ाप होगा, रात का टेमप्रेचर एकदम डाउन हो जाएगा, दिन का टेमप्रेचर जादा होगा, तो उनका यदि देनिक तापांतर देखेंगे और बार्सिक तापांतर देखेंगे, तो मरुस्तलिय छेत्रों में ये तापांतर अधिक पाए जाएगा, जबकि जो बन छेत्र होंगे उनमें आदरता अधिक पाई जाएगी, जबकि जो मरुस्तल ये छेत्र हैं, उनमें आदरता अनुपस्तित होगी. बन छेत्र होते हैं, चुकि ये घने होते हैं, इसलिए इनमें प्रकास की जो उपलब दिता है, वो भी कम पाई जाती है, जो छोटे पादप हैं, जो बड़े पेड़ों ब्रक्षों के नीचे होते हैं, या घना बन होता है, उसमें प्रकास की उपलब्दा कम हो जाती है, जबकि जो डेजर्ट हैं, उनमें प्रकास की उपलब्दा अधिक रहती है, जो बन छेत्र होगे, उ में नमी अनुपस्तित होगी बंचेत्रों में भाईयू का बेग भी कम रहेगा लेकिन मरुस्तलों में भाईयू का बेग अधिक रहेगा तो इस प्रिकार से जो बंचेत्र और मरुस्तल हैं उनकी बिसेश्टाइं आप देख सकते हो कि दोनों की विशेष्टाएं एकदम से अलग है इसलिए दोनों ही पारितंत्रों का एको सिस्टम्स का अध्यन अलग-अलग करते हैं अब हम बात करते हैं इस्थलिय जो आवास है उसके प्रमुक लक्षण क्या है इस्थलिय आवास का जो बरगी करण है इस्थलिय आवास एक तो बहुत बहत आवास है इसे बिभिन कारक प्रभावित करते हैं इस्थलिय आवास पर जो इस्थला किर्ती होती है जलवाईयू होती है या जो इन्वेर्मेंट का एफेक्ट होता है वो पढ़ता है जलिय आवास की तुलना में यहां रहने वाले जीवों को जलकी भी कमी का सामना करना पड़ता है यही नहीं जो यह छेत्र होते हैं इनमें बहुत सारे जैसे परवत बगेरा हैं यह अब रोध उत्पन करते हैं जन्तों के स्वतंत बिच्चरण को प्रभावित करते हैं इस तरह से इस्थलिय जो आवास हैं उसके लक्षणों को हम देखें जो इस्थलिय आवास है उसका जयादी बरगी करन करें तो इस्थलिय आवास में मुक्रूप से दो घटक हैं एक तो अजैविक घटक और दूसरा जैविक घटक अजैविक घटक और दूसरा जैविक घटक या बायोटिक फेक्टर्स जो अजैविक घटक है ये जलवायू सम्बंदी कारक हैं क्योंकि जलवायू के आदार पर ही जीव विभिन कारकों के पृति शक्रियता प्रदर्शित करते हैं तो इन में कौन-कौन से कारक आएंगे अजयबिक में आप लोग जानते हो पहले कई वीडियो में ये बात है हो चुकी है तो मुक्रूप से प्रिकास है तापमान है प्रिकास लाइट तापमान टेंपरेचर और जल है बाटर ऑक्सीजन है कि उपलब दिता है प्रदी यदि हम इनको देखें कि इनका कैसे जीवों पर प्रिभाब पड़ता है तो प्रिकास को देखें तो प्रतेक जो आवास है चाह कोई साभी आवास हो आपने मरीन हैविटेट देखा आपने फ्रेस्वाटर आविटेट देखा आपने ये उस चरायन हैविटेट है वो देख इसलिए जो समस्थ जीव है या जन्तू है पिर्त्यक्षिया परोग छुरूप से प्रकास पर निर्वर रहते हैं और उससे प्रभावित भी होते हैं जलिया आवास की तुल्ना में जो इस थलिया आवास है उसमें प्रकास अधिक मातरा में अप्लब्द होता है और इसका लोगी गोर्वन को करेशों को नियंत्रित्र ओन्स नींगश्रेंट बिस्ट करते हैं तो उससे नहीं का रत प्रक्रम से ये भी जो terrestrial habitat है उसमें एक महत्मून कारक होता है बिभिन इस्थली आवासों में तापक्रम में भिनता पाई जाती है प्राय इस्थल का तापक्रम है वो माइनस 68 से लेके 60 डिग्री तक होता है हम पूरे बिस्थल को यदि हम देखें तो जो बर्फ से साइवेरिया जैसे छेतर है वह माइनस 68 से लेके और 60 डिग्री तक रहता है इस्थली जो आवास है वो जीव अपनी जो जीवों की जो उपापचाई करिया है जो एक्टिविटीज होती है उनको बनाए रखने के लिए ये तापक्रम है इसका उच्चिस्तर बनाए रखना होता है तो आपने ये भी जाना पहले कि जो जन्तु तापक्रम को नियंत्रित रख सकते हैं उनको नियत तापी या समतापी या हॉमियो थर्मल जीव कहते है जबकि बेजन्तु जो बातावरन तापकरम के आदार पर ताप इस्थाई होता है या बातावरन तापमान को उनकी सरीर के को नियत करता है तो ऐसे जीवों को हम ए समतापी या ए नियत तापी या पॉयकलियो थर्मल एनिमल कहते हैं, तापक्रम जन्तु के आकार और उसके ब्यभार दोनों को प्रमावित करता है, तीसरा जो कारक है वो है जल, बाटर, देखिए जो मरीन हैविटेट हैं या फ्रेस बाटर हैविटेट हैं उनमें बाटर होता ही है, तो वहाँ पर तो ये लिमिटिंग न होता है, यह जीवन का आधार है, जो जितनी भी जैविक क्रिया होती है, वो सब के लिए बाटर आवसक है, जलिये जीवों के लिए जल परयाप्तमातर होता है, लेकिन जो इस्थलिये जीव हैं, उनमें हमेशा जल की कमी का सामना करना पड़ता है, और इसका सीधा पानी को स्टोर कर ले बॉड़ी में, तो कई दिनों तक काम चला सकता है, जो अगला एजाविक फैक्टर है, वो है ऑक्सीजन, भाईयो मंडल में ऑक्सीजन का अनपात लगभग 21 परसेंट है, अते जो टैरिस्टीरियल हैविटेट होते हैं, उन जीव जनतों को परियप्त मातरा में ऑक्सीजन उपलब रहती है, लेकिन आपने देखा जब बात करेंगे जली आवास की तो उसमें नीचे नीचे जैसे जैसे गहराई में जाएंगे, वैसे वैसे ऑक्सीजन की कमी होती जाती है, तो जो जली आवास वाले जीव होते हैं, वो क्या करते हैं, जो जल मे आबास के लिए तो एक सीमाकारी कारक है लेकिन इस तली आबास में oxygen सीमाकारी कारक का काम नहीं करती है अब है अगला जो factor है वो है प्रदीपन या illumination illumination का मतलब है प्रकास कितने intensity का है जिससे जो दिप्तकालिता का पौधे और जंतु दोनों पर फोटो प्रियोडिज्म जैसे कहते हैं प्रकास कितनी देर उपलब दोता है तो इसका प्रभाव जो जंतु और पौधे होते हैं दोनों पर ही पड़ता है जंतु की जो अधिकांस गत्लिवी दिया है वो प्रदीपन पर निरवर करती है यह जंतु को पहचानने चिपने श्वम की रक्षा आर्थात बचाव करने में भी सायक होती है अगला जो मैत्मूर कहा रख है वो है मिर्दा इस थलिया आवासों के लिए मिर्दा है वो एक बेस्प्रदान करती है इसकी जो फिजीकल और केमीकल स्ट्रक्चर होती है उसका डायरेक्ट एफेक्ट वहांके एनिमल और प्लांट्स पर पढ़ता है उनकी क्रियाओं पर पढ़ता है इसमें जो पोशक तत्व होते हैं या जो कारवनिक पधार्थ पाए जाते हैं वो उन जन्तूओं को पादभों को प्रभावित करते हैं अते जो बिन्विन प्रकार की मिर्दा है उनमें बिन्विन प्रकार की बनस्पतियां पाए जाएंगी और उसी के आदार पर बिन्विन प्रकार के जन्तू पाए जाएगी अजैबिक गटकों में अगला जो गटक है वो है अवरोद जो भौगौलिक अवरोद है उनके कारण इस्तलिय जो प्राणिय है उनका जो migration है और distribution है वो प्रभावित होता है तो अवरोद भी जन्तों के distribution पर effect डालते है तो इस्तलिय आवास का जो दूसरा भाग है वो क्या है उसके जैविक कारक है या biotic factors है इस्तलिय आवास में रहने वाले जन्तों विविन प्रिकार से पोशन करते हैं और पोशन के सुभाव के आदार पर ही उनको classify किया जाता है जैसे परजीवी, परपोशी, परवक्ची, आदी के मद रहने पर भी जो जैव समदाय होता है उसकी रचना निर्भर करती है तो जैविक कारकों को यदि हम बाटे तो तीन भागों में बाट सकते हैं स्वेपोशी, बिशमपोशी और इसकी वेंजर अपमाड़ जग ओटो ट्रॉफ्स जो होते हैं वो इस्थली आबास पर पाये जाने वाले समस्थ हरे पादप हैं जो की प्रकास संसलेशन के द्वारा पोजन बनाते हैं इसलिए स्वेपोशी क्यालाते हैं या प्रात्मिक उत्पादक क्यालाते हैं प्रकास संसलेशन की क्रिया द्वारा ये ऑक्सीजन के पुनर भरण में भी शयोग करते हैं और मिर्दा का जो छरणे उसको भी रोकने का कारिय करते हैं दूसरे प्रकार के जो जैविक कारक हैं वो हैं विशम पोसी ऐसे प्राणी जो पोसन के लिए दूसरे जीवों पर आधारे तैते हैं वो क्या कहलाते हैं विशम पोसी कहलाते हैं और इनको फिर फरदर हम दो भागों में बरगी करते हैं साकाहारी या हारवी वोरश इस थली आ मासा हरी जन्तु कहलाते हैं ठीक है और तीसरा जो बायोटिक फैक्टर है तीसरे जो कारक जैविक कारक है वो है अपमार्जक या इसके वेंजर्स ये ऐसे जन्तु है जो मिरत पादप या मिरत जन्तु उपर अपने पोसर्ण के लिए निर्भर रहते हैं इनको ही अपमार्जक कहते हैं को जन्तु आन्सिक रूप से अपमार्जक होते हैं और वही कुछ जो जन्तु होते हैं वो पूर्ण रूप से अपमार्जक होते हैं और अपमार्जक की क्रिया के द्वारा इस्थलिय आवास में सुच्छता बनी रहती है तो इस तरह से हमने इस्थलिय आवास के जो Characteristics होते हैं लक्छण होते हैं उनको इस वीडियो में देखा अगले वीडियो में हम विस्प के जो प्रमुक जीवों में या बायों में उनके बारे में बात करेंगे तब तक लिए धन्यवाद, thank you.